हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV Haryana News.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Halla Bol कार्यक्रम और मैं हूँ आपके साथ शुभेंदु सिंह। और Halla Bol कार्यक्रम के जरिए आज सरकारी कार्यालयों के भीतर की असल तस्वीर क्या है, जरा उसको लेकर के बात कर रहे हैं। सरकारी विभागों में कामकाज कैसे होता है, आज उसको लेकर के एक तस्वीर हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिसमें आपको ये दिखाएँगे, ये बताएँगे कि आखिर सरकारी कार्यालयों के अंदर सरकारी बाबू कैसे काम करते हैं, उनके काम करने का तरीका क्या होता है और क्या वो समय पर पहुँचते हैं। सबसे पहली चीज यही है और इसी को लेकर के हम आज इस कार्यक्रम के जरिए आपके समक्ष कुछ तस्वीरें रखने जा रहे हैं। दरअसल नारनौल जिले का योजनाकार कार्यालय राम भरोसे चल रहा है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ना तो यहाँ अधिकारी समय पर आते हैं और ना ही कर्मचारी, जिसके चलते यहाँ आने वाले लोगों के काम अधूरे पड़े रहते हैं। लोग कई कई दिनों तक धक्के खाने को मजबूर होते हैं, इंतजार करते हैं कि कब अधिकारी और कर्मचारी आए और कब उनका काम हो सके। लेकिन अधिकारियों को किसी का कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है, क्योंकि जो अधिकारी हैं इस कार्यालय के वो भी यहाँ से नदारद होते हैं। लेकिन ऐसे में हमारे संवाददाता मनोज गोस्वामी ने जब कार्यालय पहुंचकर वहाँ का जायजा लिया तो उन्होंने देखा कि जिस अधिकारी का साढ़े नौ बजे दफ्तर आने का समय होता था वो साढ़े दस बजे कार्यालय पहुँच रहे हैं और इसी के साथ कुछ कर्मचारी ऐसे भी दिखे जो अपनी जगह से नदारद थे। ऐसे में कई सवाल हैं। सवाल ये कि आखिर सरकारी कर्मचारियों की ये मनमानी कब तक चलेगी और जनता को जो लगातार परेशानियाँ सामने आती हैं और उनसे जुड़े हुए जो मसले हैं जिनका समाधान करने के लिए इन सरकारी कार्यालयों को खोला जाता है, क्या इनका कोई मतलब रह जाता है? जब इसके अंदर कर्मचारी नहीं होंगे, अधिकारी नहीं होंगे, तो आम जनता से जुड़ी जो परेशानियाँ हैं उनका समाधान आखिर जनता करवाएगी कहाँ? ये ऐसे कई सवाल हैं। और साथ ही सवाल यह भी है कि आखिर ऐसे कर्मचारियों पर कोई भी कार्रवाई क्यों नहीं होती है? ये जब हम सरकारी कार्यालयों की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, आखिर ये तस्वीरें क्यों नहीं आला अधिकारियों तक ये पहले से पहुँचती हैं, क्यों नहीं इस पर पहले ही अलग-अलग जगहों पर, हालाँकि हाल फिलहाल में देखा गया कि जितने मंत्री हैं वो लगातार औचक निरीक्षण कर सरकारी व्यवस्थाओं को देख रहे हैं और जहां खामी पाई जाती है वहां पर एक्शन भी लिया जाता है। तो गृह मंत्री के तीखे तेवर के बावजूद भी आखिर सरकारी कर्मचारी सुधरते क्यों नहीं है? सवाल यह भी है, क्या आपके इलाके में भी सरकारी कार्यालयों के भीतर कामकाज का कुछ यही रवैया है? यदि आपके इलाके में भी सरकारी महकमे के भीतर कर्मचारी लेट लतीफी से आते हैं और आपका काम बाधित होता है तो इस कार्यक्रम के जरिए आप हमें बता सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं जिनके जरिए आप सीधे इस कार्यक्रम के साथ जुड़ करके बता सकते हैं कि क्या आपके इलाके में सरकारी कार्यालय में जब आप किसी भी काम के लिए जाते हैं, चाहे वो निगम कार्यालय हो या दूसरे कोई भी कार्यालय, तो जब आप वहां पर जाते हैं तो क्या वहां पर समय पर अधिकारी पहुंचते हैं? यदि नहीं पहुंचते हैं तो भी आप हमें बता सकते हैं, और साथ ही अगर पहुंचते हैं तो क्या वहां पर काम करने का तरीका है वो आप हमारे इस कार्यक्रम के जरिए बता सकते हैं। अशोक कुमार हमारे साथ कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है अशोक आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहेंगे आप?
सर जैसे डोमोसाइल बनवानी है, पटवारी के पास जाते हैं तो पटवारी बारह बारह बजे तक नहीं मिलता है।
हम्म।
सीएचसी नाहर में डॉक्टर का टाइम होता है नौ बजे का, और डॉक्टर बारह बजे तक भी नहीं मिलता।
जी। हम्म।
एक फोर्थ क्लास मिलता है,
ठीक है।
नहीं तो पटवारी मौजूद होता है, नहीं डॉक्टर मौजूद होता है। किसी के पास नायब तहसील में जाओ तो नायब साहब नहीं मिलेंगे।
हम्म। ठीक है, ये ये कई तस्वीरें हैं। पटवारी नहीं होते हैं, अस्पतालों के अंदर जाएं तो डॉक्टर वहां पर नहीं मिलते हैं, और ऐसी ही कई और तस्वीरें भी हैं जो आप अपने इलाके के भीतर के सरकारी जो कार्यालय हैं उनकी आप बता सकते हैं। बहुत शुक्रिया अशोक, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े और आपने अपनी बातों को रखा है और आपने अपने इलाके की तस्वीर को पूरे हरियाणा प्रदेश के सामने रखा है। लेकिन आप भी यदि कुछ बताना चाहते हैं, आपके इलाके में आने वाले जो सरकारी ऑफिस हैं, सरकारी कार्यालय हैं, क्या वहां पर बाबू समय पर आते हैं? यदि आते हैं तो वहां पर कामकाज का तरीका क्या है? क्या वहां काम सही तरीके से किया जाता है या फिर आम जनता की जो परेशानियां हैं वो यूं ही लंबित पड़ी रहती हैं? क्योंकि कई जगहों पर ऐसी शिकायतें मिलती हैं कि आम लोगों को अपने काम करवाने के लिए सरकारी कार्यालयों में कई कई बार चक्कर काटने पड़ते हैं, घुमाया जाता है। आम लोगों की तरफ से बार बार ये शिकायत की जाती है कि उनको टरका दिया जाता है, उनको एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, बार बार उनको बुलाया जाता है, एक एक करके जो उनके कागजात हैं उसके अंदर कमी निकाली जाती है। एक शिकायत ये आम लोगों की तरफ से की जाती है। यदि आपको लगता है कि ऐसी परेशानी आपको भी आ रही है और इसी परेशानी को लेकर के आप बेहद परेशान हैं तो आप जल्दी से जल्दी कार्यक्रम में जुड़ करके हमें बताएं। और इस कार्यक्रम के जरिए हम ये उम्मीद करते हैं कि आपके इलाके के जो तस्वीर है, आपके इलाके के जो सरकारी कार्यालयों के जो बारे में जानकारी है वो पूरे हरियाणा प्रदेश के सामने भी आ सके और लोग भी ये समझ सकें जो इस वक्त ये कार्यक्रम अधिकारी, नेता या मंत्री देख रहे हैं वो सीधे सीधे आपकी उन परेशानियों को समझ सकें। राम कुमार अगले कॉलर पलवल से हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है सर आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहेंगे आज के विषय पर?
हाँ सर नमस्ते।
नमस्कार जी।
मैं आपके माध्यम से अधिकारियों को भी और आम जनता को भी इस चीज के बारे में जागरूक भी करना चाहता हूँ कि जैसे अभी स्वास्थ्य सुविधाओं के ऊपर हमारे गृह मंत्री जी का भी विशेष ध्यान है, लेकिन सुविधाओं के नाम पे ना एक गुमराह सा हो रहा है आम आदमी।
हम्म। हम्म।
जैसे कि अभी सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं तो दवाइयां नहीं है।
ठीक है।
हमने वहां पता करवाया, प्रेस के माध्यम से जानकारी ली तो 600 दवाइयों में से वहां 200 दवाइयों की उपलब्धता उन्होंने हमें बताई, जिनमें से भी वो कहते हैं कि 100 दवाई भी पूरी तरीके से यहाँ पे नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक जो ये कुत्ते काटने का जो इंजेक्शन लगाया जाता है वो लोगों को बाहर से खरीदना पड़ रहा है, साढ़े तीन सौ रुपये उसकी कीमत है।
हम्म। ठीक है।
एक पेशेंट को करीबन वो चार इंजेक्शन जो लगते हैं बाहर से खरीद कर वो लगवाने पड़ रहे हैं। तो आप बताइए सर कि गरीब आदमी कहाँ से लगवाए।
हम्म। हम्म।
दूसरा, जैसे ओपीडी के लिए जो लोग जाते हैं डॉक्टर साहब से मिलने, तो डॉक्टर पता नहीं वहां उपस्थित है या नहीं है, लेकिन अगर उनका कमरा खाली है तो वहां पे बताया जाता है कि डॉक्टर साहब किसी ऑपरेशन में है।
हम्म।
तो इस तरीके की जो समस्या है आम जनता को, बाहर गांवों से वो लोग आ रहे हैं इलाज करवाने के लिए और वहां पे डॉक्टर नहीं मिलता है उनको या दवाइयां नहीं मिलती हैं। तो सर ये बहुत बड़ा बहुत बड़ा मुद्दा ऐसा है जिस पर राजनीति तो की जा रही है लेकिन जनता की समस्याएं हल नहीं हो रही हैं। तो सबसे ज्यादा शिक्षा के साथ ये जो स्वास्थ्य है इस पर विशेष ध्यान दिया जाए जिससे कि आम जनता को फायदा हो।
बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत शुक्रिया रामकुमार, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े और यहाँ जनहित से जुड़े हुए उन्हीं विषयों को लेकर के हमने इस मुद्दे को आपके समक्ष रखा है। और यहाँ ये लगातार कोशिश होनी चाहिए कि स्वास्थ्य महकमे के अंदर खास तौर पर जिसका जिक्र कॉलर कर रहे हैं कि उसके अंदर कुछ हद तक क्योंकि जिम्मेदारी तय होनी चाहिए और हर किसी को अपनी जिम्मेदारी को बखूबी तरीके से निभाना चाहिए, तभी आम लोगों से जुड़ी हुई हर एक परेशानी के लिए जो सरकारी कार्यालय बनाए जाते हैं उनको हम सार्थक मानेंगे। और सरकार भी यही कोशिश करती है क्योंकि जितनी नीति और जितनी योजनाएं बनाई जाती हैं वो सब आम जनता को केंद्र में रखकर बनाई जाती हैं, चाहे कोई भी राजनीतिक दल की सरकार रही हो, हर कोई ये चाहता है कि जनता के हित के लिए काम हो सके, लेकिन वो जमीन पर आते आते बहुत सारे काम ऐसे हैं जो कि आधे अटक जाते हैं या फिर सही रूप में उसका फायदा उतना आम लोगों को नहीं मिल पाता है। तो ऐसे में क्या किया जाए, क्यों नहीं उस चेन को दुरुस्त किया जाए जो कि अधिकारियों से जुड़ी हुई है, और अधिकारी कर्मचारी जितनी ये पूरा सिस्टम है क्यों नहीं उसको और भी ज्यादा बेहतर करने के लिए अपने आप को बदलें, क्योंकि सबसे पहले इस कड़ी का जिम्मेदारी अगर निभानी है तो सबसे पहले अपने आप को ही बदलना होगा और अपनी जिम्मेदारी को, चाहे वो सरकारी अस्पतालों के अंदर डॉक्टरों की बात हो, चाहे वो दूसरे विभागों के अंदर काम करने वाले कर्मचारी और अधिकारियों की बात हो, क्योंकि यहां हम बात नारनौल की भी कर रहे हैं जहां पर डीटीपी कार्यालय के भीतर अधिकारी से लेकर कर्मचारी तक गायब होते हैं। नौ बजे का समय होता है, नौ साढ़े नौ बजे कम से कम पहुंच जाना चाहिए आदेशों के अनुसार, लेकिन साढ़े दस बजे तक भी अधिकारी नहीं पहुंचते हैं। तो आखिर ऐसे में जो आम जनता है जो वहां पर अपना काम करने के लिए, आप ये अंदाजा लगाइए कि इलाके में दूर दूर के क्षेत्रों से भी जो लोग हैं वो उस सरकारी कार्यालय तक पहुंचते हैं अपना कामकाज छोड़ करके, ताकि उनका काम हो सके। लेकिन जब वहां पर लंबी कतारों में लगने के बाद ये पता चलता है कि वहां पर तो अधिकारी हैं ही नहीं, बाबूजी आए नहीं अभी तक, तो ऐसे में उनके ऊपर क्या बीतेगी। और बार बार जब चक्कर काटने पड़ते हैं तो वो सिस्टम को लेकर के जो आक्रोश है, जो गुस्सा है, वो लोगों के मन में बनता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। हालांकि मंत्री इस विषय पर जरूर कहते हैं कि गंभीरता इस पूरे विषय को लेकर के वो बना रहे हैं, सख्ती लगातार बरती जा रही है, लेकिन इसका कितना प्रभाव पड़ रहा है और इसका कितना असर है, और आप भी यदि अपने इलाके की तस्वीर को साझा करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी हमारे इस कार्यक्रम के जरिए आप जुड़ करके बता सकते हैं, लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Halla Bol कार्यक्रम में, और Halla Bol कार्यक्रम के जरिए हम लगातार आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं और Halla Bol कार्यक्रम के जरिए सरकारी कार्यालयों की ये तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। दरअसल ये जो तस्वीरें हैं ये नारनौल जिले की हैं, जहां नारनौल जिले का योजनाकार कार्यालय राम भरोसे चल रहा है और नारनौल शहर के अंदर जिस तरीके से ये तस्वीरें सामने आई हैं, सरकारी कार्यालयों की जो तस्वीरें साफ हो रही हैं, उसके बाद कई सवाल उठ रहे हैं सरकारी कार्यालयों में होने वाले कामकाज को लेकर के। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ना तो यहां अधिकारी समय पर आते हैं और ना ही कर्मचारी यहां पर समय पर पहुंचते हैं, जिसके चलते यहां पर अपना काम करवाने के लिए आने वाले लोगों को बिना काम करवाए ही वापस लौटना पड़ता है। लेकिन अधिकारियों को इस बात से कोई मतलब नहीं कि किसी आम जनता का काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, कितना काम प्रभावित हो रहा है। और इसी को लेकर के कई सवाल हैं। सवाल ये कि आखिर सरकारी कर्मचारियों की ये मनमानी कब तक चलेगी, आखिर क्यों आला अधिकारी इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और आखिर जनता को जो परेशानी हो रही है उसका जिम्मेदार किसको माना जाए। क्या संबंधित विभाग के अधिकारी, आला अधिकारी इस पर जवाबदेही उनकी तय होनी चाहिए? क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वो अपने विभाग के अंदर होने वाले कामकाज को लेकर के समझ सकें? अगले कॉलर राम हमारे साथ गुरुग्राम से कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है राम आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप?
शुभेंदु जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
शाह जी मैं आपको बताना चाहता हूँ नूंह नगर निगम के बारे में।
हम्म।
मेरी प्रॉपर्टी दूसरे के नाम असेसमेंट उस दर्ज करके असेसमेंट लिख दी लिख दिया सन ऑफ राम, जबकि राम खुद प्रॉपर्टी का मालिक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बावजूद मैंने वहां पे मतलब है कि लेटर दिया, अपने सारे डॉक्यूमेंट जमा करा दिए। जमा कराने के बावजूद भी उन्होंने फिर नोटिस भेजा, उस बंदे ने कोई मतलब नोटिस का जवाब नहीं दिया।
हम्म।
फिर उसके बाद मैंने सीएम विंडो पर भी लगाई और प्रॉपर्टी 270 गज है, दो सौ उस पर लिखा जा रहा है 320 गज।
ठीक है। हम्म।
और उस प्रॉपर्टी को मतलब मेरे नाम से मतलब है करके और उसने कोर्ट में केस डाल दिया। अभी तक मतलब है कोर्ट का आप जानते हो कब फैसला आएगा और कब आता, कब फैसले आते हैं, ये आपको मालूम है पूरी तरह। ये हाल है अधिकारी का। दो साल से वहां पे मतलब सेक्रेटरी नहीं है और कभी आता है दूसरी जगह से मतलब एक हफ्ते के लिए आया फिर दोबारा चला गया।
हम्म।
ये हाल है नूह नगर निगम का।
हम्म।
मैं इसलिए अपील करना चाह रहा हूँ आपसे, वहां के इस नगर निगम में इसकी इंक्वायरी करवाई जाए और वहां ऐसा खेल हो रहा है। धन्यवाद।
बहुत शुक्रिया राम, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। तो नूह की एक तस्वीर यहाँ हमारे साथ जो कार्यक्रम में कॉलर जुड़े उन्होंने बताया कि क्या वहां पर कैसे काम हो रहा है। अधिकारियों की लेट लतीफी और लापरवाही की वजह से जिस तरीके से आम लोगों के लिए परेशानी और भी ज्यादा बढ़ जाती है, जिन परेशानियों को हल करने के लिए वो सरकारी कार्यालयों में जाते हैं, तो ये एक तस्वीर भी यहाँ बताई गई है। यदि आपके साथ आ, कोई ऐसा वाकया जुड़ा है, यदि आप जब सरकारी कार्यालयों में गए हैं तो वहां पर आपको क्या महसूस हुआ है, क्या सही तरीके से सरकारी विभागों के अंदर कामकाज हो रहा है? यदि लेट लतीफी या लापरवाही को लेकर के आप भी कुछ बताना चाहते हैं सरकारी विभागों को कि जो जानकारी है या उसकी ऐसी कोई तस्वीर आपने देखी है, तो वो आप इस मंच के जरिए जुड़ करके बता सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर लगातार ये नंबर फ्लैश हो रहे हैं, इनके जरिए आप सीधे इस मंच के साथ जुड़ करके हमें बता सकेंगे। लेकिन यहां कई और भी सवाल हैं जो कि लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। आज Halla Bol कार्यक्रम के जरिए हम इस सरकारी सिस्टम का हर एक पहलू आपको दिखा रहे हैं और साथ ही ये कोशिश भी हमारी है कि इस सिस्टम को सुधारने के लिए कुछ हद तक जो कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, उनको खुद अपने स्तर पर काम करना होगा, यानी कि अपनी खुद की जवाबदेही तय भी करनी होगी कि यदि आप आ, सरकारी विभाग के अंदर काम कर रहे हैं तो आपको कितना आ, समय पर आपको पहुंचना होगा और साथ ही साथ जो जनहित के जुड़े विषय हैं उनको लेकर के आपको जागरूक रह करके आम लोगों की इस परेशानी को दूर करना होगा, जिसके लिए आपको सरकार के द्वारा तनख्वाह भी दी जाती है। बार बार ये क्योंकि आम लोगों की तरफ से कहा जाता है कि मोटी मोटी तनख्वाह लेते हैं सरकारी विभागों के अंदर काम करने वाले लोग, कर्मचारी, अधिकारी, लेकिन आम जनता को उसका कोई फायदा नहीं मिलता है, यानी कि उनके काम तो होते नहीं हैं। और ये सभी कार्यालय आम जनता की सहूलियत के लिए ही बनाए जाते हैं ताकि उनकी किसी भी परेशानी का हल इन सरकारी विभागों के जरिए हो सके। लेकिन कितनी परेशानियों का समाधान होता है ये आप इन तस्वीरों के जरिए देख करके समझ सकते हैं। लेकिन यहां हम ये भी आपसे जानना चाह रहे हैं कि आपके इलाके में, क्योंकि इससे पहले तक कई कॉलर हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े, उन्होंने अपनी अपनी परेशानियों को बताया है और साथ ही साथ सरकारी विभागों में होने वाले कामकाज को लेकर भी एक तस्वीर आपके सामने पेश की है। लेकिन आप यदि कुछ कहना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, यदि आपने भी कई बार शिकायत की है, क्योंकि इससे पहले जो कॉलर जुड़े उन्होंने कहा कि हमने शिकायत अधिकारियों को बताई, संबंधित विभाग के लोगों को इस बारे में सूचित किया गया, जानकारी दी गई, लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। उन्होंने सीएम विंडो तक पर शिकायत लगाई, लेकिन वहां से भी कोई संतोषजनक जवाब उनको नहीं मिल सका। तो ऐसे में यदि आप ऐसी चीजों से गुजर रहे हैं, यदि आपने इन्हीं चीजों को देखा है, तो आप इस मंच के जरिए जुड़ करके आप अपनी परेशानी को बताइए। और इस बात से क्योंकि ये समझ में आएगा कि हरियाणा प्रदेश के अंदर कौन से इलाके के अंदर, किस विभाग के अंदर क्या कमियाँ हैं, क्या खामियाँ हैं। संदीप हमारे साथ अगले कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है संदीप आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे?
सर मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो आप बोल रहे हो कि इस तरह के जो विभागों में जो कर्मचारी अपने विभागों में नहीं मिल पाते हैं, ये सिर्फ सरकारी विभाग ही नहीं, सरकारी अस्पताल है, वहाँ पे आप जाके देखोगे वहाँ पे भी डॉक्टरों की भारी कमी है। इस तरह के मतलब मरीज लाइनों में खड़े रहते हैं, कई कई दिनों का चक्कर काटते हैं, मरीज मरीजों को परेशानी होती है, उसके बावजूद भी सरकारी अस्पताल है उनमें डॉक्टर नहीं मिल पाते हैं।
हम्म।
सरकारी विभाग ही नहीं, हॉस्पिटल में भी इस तरह की तंगी है, इस तरह की मतलब कि बहुत दिक्कतें हैं लोगों को।
हम्म।
तो मैं सरकार से यही कहना चाहूँगा, जहाँ भी इस तरह की हरकत मतलब जो अधिकारी है वो अपने दफ्तरों में नहीं रहते हैं, उनकी जांच होनी चाहिए। उनको अगर वो नहीं मिलते हैं तो उन पर कार्रवाई होनी चाहिए ताकि लोगों को परेशानी ना हो।
हम्म। बहुत शुक्रिया संदीप, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े, क्योंकि हम लगातार कार्यक्रम की शुरुआत से ही ये अपने सभी दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं कि सरकारी विभाग, कार्यालय यानी कि सभी संस्थान हैं, इसमें अस्पतालों को लेकर भी शुरुआत में ही जिक्र किया गया था, जिसमें अस्पतालों के भीतर डॉक्टरों की कमी एक कॉलर के जरिए हमें बताई गई थी, पहुंचाई गई थी इस कार्यक्रम के जरिए हरियाणा प्रदेश के लोगों तक। तो इन सभी चीजों को शामिल किया जा रहा है और हम इसीलिए खुले मंच के जरिए आप तक ये बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और आपसे राय और सुझाव भी लिए जा रहे हैं कि आखिर इसमें सुधार कैसे किया जा सकता है। कई शिकायतें अभी तक आप सभी की तरफ से बताई गई हैं, कुछ खामियां हैं, कुछ सिस्टम के अंदर बदलाव लाने की जरूरत है, वो सभी आप सभी की तरफ से बताया गया है, वो सभी बातों पर गौर किया गया। लेकिन अगर आपके पास कोई राय, कोई सुझाव भी है, यदि आप कुछ और भी बताना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपका स्वागत है इस मंच के जरिए। आप इस मंच के जरिए आप बता सकते हैं कि सुधार आखिर कैसे किया जा सकता है। क्या सबसे पहले जितने सरकारी विभाग के कर्मचारी हैं, डॉक्टर हैं, चाहे शिक्षक हैं, चाहे किसी भी अलग-अलग डिपार्टमेंट के लोग हैं, कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, क्या सबसे पहले उनको अपनी खुद की जिम्मेदारी को तय करना चाहिए कि यदि वो सरकारी विभाग के अंदर काम कर रहे हैं तो क्यों नहीं वो आगे आकर अपनी जिम्मेदारी को बखूबी तरीके से निभाएं। यदि हर कोई अधिकारी, कर्मचारी अपने काम को पूरा करेगा तो अपने आप ही सिस्टम बेहतर हो जाएगा। नितेश अगले कॉलर हमारे साथ, नितेश अगले कॉलर हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है नितेश आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप? लगता है शायद संपर्क टूट गया है। तो यहाँ Halla Bol कार्यक्रम के जरिए हम आपको कई सवाल भी दिखा रहे हैं और साथ ही साथ आपके सामने इस मंच के जरिए समाधान के रास्ते भी यहाँ खोले जा रहे हैं। आप बता सकते हैं इस मंच के जरिए कि आप इस पर क्या राय देना चाहते हैं, क्या सुझाव देना चाहते हैं, क्योंकि अभी तक परेशानियों को हमने देख लिया है, समझ लिया है किस इलाके के अंदर हरियाणा प्रदेश के कहां पर किस विभाग के अंदर कितनी खामी है, चाहे वो सरकारी कार्यालय हो या फिर जिला स्तर के तहसील हो या फिर आप कोई अस्पताल हो, स्कूल हो, उन सभी चीजों को लेकर के आप सभी की तरफ से तस्वीरें बताई गई हैं। अगले कॉलर हमारे साथ राजेश कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है राजेश आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे?
भाई एक दिक्कत आ रही है जी, दो हजार 2005 में एक केस होया था वो इंतकाल का ज़मीन का।
जी। जी। हम्म।
पट, पटवारी ने पैसे ले गए इंतकाल था वो।
राजेश राजेश अपने टीवी सेट का वॉल्यूम थोड़ा सा कम कर लीजिए। बताइए राजेश। हम्म।
पैसे के लालच में आ गए 2005 में एक फैसला गलत कर दिया था।
हम्म।
पटवारी ने तहसीलदार ने मिलके।
ठीक है।
उसका खिलाफ हमने दस बार ऊपर नीचे जाली यही कोई ऐसा समाधान नहीं है जिसका हमें इसकी शिकायत देते हैं हमारा समझौता है कभी मैं जीत जाता हूँ, कभी वो जीत जाता हाई कोर्ट में भी जाली है, फिर उल्टे आ जावा ये न्यू चलता रहेगा क्या सारी उम्र से?
हम्म। हम्म।
तो इसका मैंने पूछना चाहूँ, मैं कोई समाधान है जहाँ मैं इसकी मैं।
बिल्कुल राजेश, और इसीलिए हमने ये कार्यक्रम आपके समक्ष रखा है। बहुत शुक्रिया, खैर आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े और हम ये उम्मीद करते हैं कि इस कार्यक्रम के जरिए जितने भी कॉलर अपनी बातों को रखते हैं उनका समाधान ये कार्यक्रम देखने वाले अधिकारी, नेता या इस वक्त जो भी लोग कार्यक्रम देख रहे हैं वो संबंधित विभाग के अधिकारियों से तुरंत तुरंत इन लोगों की जो परेशानियां हैं उनका समाधान किया जा सके। फिलहाल के लिए बस उतना ही। नमस्कार।